हेलो फ्रेंट्स मैं हम दूट को अगेन बात करने वाला हूँ और नहीं आई की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ ऐसे सवालों के जवाब जो कि आप ही मैं से कुछ सोग जानना चाते हैं तो आप इस वीडियो में बन रही है फ्रेंट्स आपको मैं बता दूँ कि इस फोन पर मैं और भी कापी सार वीडियो बना चुका हूँ अगर अफो इस वीडियो को चेकाउट करना चाते हैं तो लिंक दिया है निचे डिस्क्रिक्विशन में वहाँ पर जाकर आप उन वीडियो को चेकाउट कर सकते हैं उसी के साथ मैं आपको बताऊंगा अगर आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और अगर आप इस phone को खरीदना चाते हैं तो उसका भी मिंदिया है निचे डेस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाकर आप इस phone को खरीद सकते हैं तो चलिए जल्दी से iSVD को शुरू करते हैं friends तो यहाँ पर जल्दी से iSVD को शुरू करते हैं friends या तो आप दो nano sims लगा सकते हैं या आप एक nano sim के साथ एक micro SD card वहाँ पर लगा सकते हैं उसी के साथ आप sim adapter का use कर सकते हैं दो sims और micro SD card लगाने के लिए दूसरा कुछन है यहाँ पर कि scroll shot कैसे दे सकते हैं आप इस phone के साथ तो आपको पहले देना है screenshot नोर्मल इस screenshot जैसे भी आप देते हैं वैसे आप दे सकते हैं power button और volume down key को प्रेस करके उसी के साथ यहाँ आप notifications टोगल में जा सकते हैं वहाँ पर से screenshot दे सकते हैं scroll shot देने के लिए friends अगर आप किसी ऐसी screen पर है जहाँ पर आप scroll कर सकते हैं वहाँ पर आपको screenshot देने के बाद एक option मिल जाती है scroll shot में इसको convert करने की तो वहाँ पर आप उसको press कर सकते हैं उसके बाद वो उस screenshot को scroll shot में convert कर देगा अगला कोशन है है यहाँ पर इस phone की battery life के बारे में battery life मैं आपको बता दुका हूँ friends battery life मुझे इस phone की जादा अची नहीं लगी है अगले question की यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ camera performance कैसी है और MI1 के comparison में camera performance कैसी है तो मैं आपको पता देता हूँ friends कि अगर मैं बात करूँ cameras की यहाँ पर मुझे इस phone की performance MI1 से जादा अची तो definitely नहीं लगी है अगर आप बात करूँ rear cameras की वहाँ पर MI1 की performance आपको इस phone से काफी थी देखने के लिए मिल जाएगी अगर मैं बात करूँ portrait mode की तो हम पर portrait mode भी आपको जादा अच्छा देखने के लिए मिल जाता है इस phone के comparison में अगर हम बात करता हूँ selfie cameras की तो सिरफ अच्छी lighting में इस phone का selfie camera जादा अच्छा perform करेगा किसी और phone से अगर आप चल जाएंगे low lighting में तो इस phone के दोनों ही cameras में बहुत जादा noise आपको देखने के लिए मिलती है जो के बहुत ही irritating है friends अगर question की हम पर अगर में बात करूँ और friends के इस phone में आपको UI lags देखने के लिए मिलते है नहीं मैं आपको बता दूं friends के बहुत से लोग मुझे एक question पूछ चुके है और बहुत से लोग को एक confusion है यह दिल्चस्पी है जानने में कि क्या आपको इस phone में UI lags मिलते है नहीं हो सकता है एक दो सेकंड के लिए वहां पर आपको hanging का issue देखने के लिए मिले लेकिन मेरे हिसाब से यहां पर UI lags आपको कोई बहुत सारे देखने के लिए नहीं मिलते है उसे के साथ कुछ bloatware इस phone में आपको देखने के लिए मिलते है उसको आपने install कर सकते है most of the bloatware को अगर आप इसलिए पूछ रहे है क्योंकि MI1 में आपको बहुत सारे देखने के लिए मिलते थे तो वह वाल network issues आपको इस phone में देखने के लिए नहीं मिलेंगे कोई network fluctuation नहीं है उसे के साथ अगर आप cold quality की बात करें वहां पर आपको कोई भी दिखने के लिए नहीं मिलती ह अगला question यहां पर है friends कि आप one-handed usage इस phone में possible हो पाएगा या नहीं मैं आपको बता दूं friends कि हालांकि इस phone में आपको काफी बड़ी screen देखने के लिए 5.9 inches की screen आपको इस में देखने के लिए मिलती है फिर भी यह phone आपको ज़्यादा बलकी देखने के लिए नहीं मिलता still one- one-handed usage मेरे हिसाब से इस phone में ज़्यादा possible नहीं है हालांकि again से मैं आपको बता दूं friends कि screen size के इस आप से यह phone ज़्यादा बड़ा नहीं है one-handed usage फिट भी मेरे हिसाब से यहाँ पर possible नहीं है one-handed usage के लिए एक mode आपको देखने के लिए मिलताता है अगर आप उस mode को use करना चा पर आपको काफी स्मूद experience भी मिल जाएगा अगर आप मोडरेट गेमिंग करेंगे तो आपको काफी इचा experience वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा अगले question के यहाँ पर आपको दोनों कैमरास को यहाँ पर इकठा यूज कर सकते हैं नहीं तो आपको पता होगा Nokia के flagship phone में यह option आपको देखने के लिए मिली है कि उसमें आपको दोनों कैमरास को इकठा यूज कर सकते हैं इस phone में यह option आपको देखने के लिए नहीं मिलती है friends अब दोनों कैमरास मेरा मतब है कि front camera और rear camera को इकठा यूज नहीं कर सकते हैं अगला question यहाँ पर है कि fingerprint sensor से सिर्फ आप notifications को नीचे या उपर करने के लिए fingerprint sensor को use कर सकते हैं आप gallery में photos को browse करने के लिए fingerprint sensor को use कर सकते हैं और भी काफी सारी options हैं आप camera में photos देने के लिए भी उसको use कर सकते हैं तो काफी सारी uses आप कर सकते है fingerprint sensor के साथ और fingerprint sensor जो इस phone का है वो काफी थेस भी है तो यहाँ पर fingerprint sensor पीस है वो लाड़ स्पीकर की तरह यहां पर नहीं काम करता उसी के साथ जो इस फोन की लाउडनेस है फ्रेंड्स मेरे साब से वो बहुत जादा नहीं है अगर आप सुनने चाते हैं कुछ लेकिन आप चले जाते हैं अगर यूटीव वीडियो पर फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो सोगेरा देखने चाते हैं वहां पर आपको जो आवाज है वो थोड़ी कम देखने के लिए मिलती है और थोड़ी मैं बोलूंगा कि आपको यह फोन से यूज़ करना चाते हैं फ इस प्रेंड पर आपको फूल एच्छी ब्राइटने के लिए मिलती है इस फोन में आपको बैस डिस्प्ले कॉर्टी देखने के लिए मिलती है कोई भी दिक्कत नहीं है यहां पर 18-9 इस पर के इसाब से 5.9 इच की जो स्क्रीन है फ्रेंड्स वहां पर आपको फुल काफी इची कॉंड्स उसे के साथ काफी इची sharpness वगारा रा आपको देखने के लिए मिलती है काफी crisp डिस्प्ले है उसे के साथ अगरा viewing angles की बात करें विउवें आपको कोई दिक्कत नहीं के लिए मिलती है अगरा आप चल जाते है उनल इस व्यारसें से चबलाया में रहा मैं आपको बता दों friends कि इस phone में LED notifications light आपको देखने के लिए मिल जाती है और multi color LED notification light है तो कुछ अलग लग notifications के लिए कुछ अलग लग color की lights आप यहाँ पर देख सकते हैं अगला question यहाँ पर है friends कि Nova 2i और Honor 9i क्या same phone है मैं आपको बता दों friends कि Nova 2i और Honor 9i same phones है exactly same phones है हाला कि India में यह phone Honor 9i के नाम से दोंच किया गया है उसी के साथ last question जो यहाँ पर है कि क्या इस phone को हमें खरीदना चाहिए या नहीं कुछ लोग यह स्वाल उचते है friends कि क्या हम इस phone को खरीदे या नहीं मेरे हिसाब से friends यह phone जाला अच्छा नहीं है किसी भी expect में यह phone आपको बहुत अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता हाला कि अगर आपको कुछ सिर्फ ऐसा phone जाहिए जिसमें आपको 18 इस्टू 9 इस पर देखने के लिए उसी के साथ कुछ gaming experience आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाए कि उसी के साथ अगर आप बात क करें लाउडनेस वगयरा की या इस phone की camera performance की वह भी मुझे जादा अच्छी यहां पर देखने के लिए मिल जाएगी सिर्फ अगर आप बात करेंगे UI features की वह आपको यहां पर काफी सारे देखने के लिए मिल जाएंगे काफी अच्छे देखने के लिए मिल जाएंगे तो कुछ स्टिल और सवाल हैं सुझाव हैं इस phone के बारे में तो आप हमें नीचे comments में बताना मत भूलेगा उसी के साथ आप मुझे बताईएगा friends कि के आप चाते हैं कि मैं Redmi Y1 को review करूं या नहीं क्योंकि उसमें कुछ मेरे सबसे जाला अलग या कुछ special नहीं है सिरफ उसका camera है review करने वाला तो अगर आपको लगता है कि मुझे इस phone को review करना चाहिए तो आप मुझे नीचे comments में ज़रूर बताईएगा उसी के साथ अगर आप कोई वीडियो अच्छी दगी है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा friends और आप कुमारे चानल को सब्सक्राइब सुरूर कर देजिएगा आगे आपने वाली वीडियो को देखने के लिए इसी के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद friends